हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? इस 1 shot revision को इस बार मैं थोड़े अलग तरीके से कर रहा हूँ, बिकॉज मैंने 1 shot differentiation का रिवीजन पीछे भी कराया था। तो इसका करने का तरीका कुछ ऐसा रखेंगे कि हम सारे टाइप के क्वेश्चंस करेंगे बट पीवाईक्यूज के फॉर्म में करेंगे। और मेरे पास जो पीडीएफ अभी बनी हुई है इसमें सिर्फ nda के क्वेश्चंस हैं, तो लेकिन हाँ सारे टाइप के क्वेश्चंस हैं, जितने भी टाइप के differentiation क्वेश्चंस होते हैं वो सारे टाइप मेजरली यहाँ पे कवर हो जाएंगे। कुछ ऐसे क्वेश्चंस भी आपको मिलेंगे इस आज की इस क्लास में जिसमें कि जो आपने आर डी शर्मा में उस लेवल को टच नहीं किया होगा वो भी आपको यहाँ पे मिलेंगे। तो आओ चलो differentiation के क्वेश्चंस और Concepts को इकट्ठा करके हम लोग करते हैं, वन बाय वन सबको देखते हैं। तो straight away I look into the questions. ये कुछ फॉर्म है। अगर तुम पहला क्वेश्चन देखो तो इसको हमने कौन सा फॉर्म में रखा था? Parametric form. Parametric form. इसका जो सेकंड क्वेश्चन है हालांकि ये हायर ऑर्डर डेरिवेटिव्स का है, जो इसके अगला चैप्टर हमें पढ़ना है ये उसका है, ठीक है। तो इसका 81 हमारे स्कोप में अभी है और 82 जब तुम छुट्टियों के बाद आओगे तो वो भी स्कोप में होगा। तो मैं अभी फिलहाल 81 तुम्हें करके दिखा रहा हूं, ध्यान से देखना, ध्यान से देखना। तो एक बार करोगे तो एक बार करोगे तो फिर टाइम तो बहुत कम है, मेरी 6 बजे से दूसरी क्लास है, तो एक बार तुम मत करो, एक बार या तो तुम भी करो और मैं भी करता हूँ, दोनों साथ साथ करते हैं तो ठीक रहेगा। तो जल्दी जल्दी हम लोग मैक्सिमम क्वेश्चन टाइप्स को डिस्कस कर पाएंगे। तो देखिए dy by dx करना है, इसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, पहले तो dx by d theta जो भी पैरामीटर है उसके रेफरेंस में करना पड़ेगा। तो आओ करके देखते हैं जरा कितना आ रहा है। तो a cos theta का कितना आ गया, minus sine theta plus theta sine theta. Theta को करोगे तो सिर्फ साइन थीटा बचेगा, और थीटा को अगर छोड़ दोगे और साइन थीटा को करोगे तो कॉस थीटा बचेगा। अच्छी बात क्या है, plus sine theta minus sine theta cancel हो रहा है, यानी dx by d theta बहुत ही सिंपल सी एक्सप्रेशन आ रही है, a theta into cos theta. What a beautiful simplified expression, ठीक है। उसके बाद मुझे dy by d theta चाहिए, तो ठीक है भैया dy by d theta भी जरा देख लेते हैं। dy by d theta हमारे पास कितना आ गया, साइन थीटा का बना कॉस थीटा, और अगर हमने थीटा को डिफरेंशिएट किया तो बच गया कॉस थीटा। उसके बाद हमारे पास माइनस थीटा और कॉस थीटा को करेंगे तो माइनस साइन थीटा, तो ये बनेगा हमारे पास प्लस साइन थीटा। अगेन चीजें सिंप्लीफाई हो रही हैं और ये बन रहा है a theta into sine theta. और जैसा पैरामीट्रिक फॉर्म में हम सब ने पढ़ रखा है कि जब कभी भी dy by dx करेंगे तो ये रेशियो होता है dy by d theta और dx by d theta का। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है इसका पार्ट वन। पार्ट टू थोड़ा सा बेटर है बट वो भी कोई टेंशन वाली बात नहीं है। अभी जब आप लोग छुट्टियों से लौटेंगे और हम हायर ऑर्डर डेरिवेटिव्स करेंगे तो ये भी बहुत आसान है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। अभी तो हम जितना आपको कराए हैं उतना ही हम आपको रिवाइज करा रहे हैं। तो देखिए यहां मैंने वैल्यू रखी, this is coming out to be a theta into sine theta and this is a theta into cos theta. So sin theta by cos theta, tan theta is your answer. 81 का ए बड़े आसानी से ऐसा हो जाना चाहिए, ठीक है। ये पीडीएफ भी मैं आज ही शेयर कर दूंगा तुम्हारे रिस्पेक्टिव ग्रुप्स पे, राइट। आप वहां पे आसानी से इन बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे भी होंगे जो मैं नहीं करा पाऊंगा, इसमें ढेर सारे मैंने क्वेश्चंस डाल दिए हैं अलॉन्ग विद आंसर की, आंसर की भी इसके एंड में है, ताकि तुम छुट्टियों में इसको एज अ असाइनमेंट ट्राई करो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास आ रहा है, ये क्या है? Differentiation of a function with respect to another function, ये भी तुमको कराया गया है, even this has been told to you, ठीक है। अच्छा, मैंने ये भी तुम्हें बताया है कि इसको सब्स्टिट्यूशन वाले मेथड से करेंगे। कैसे करेंगे? सब्स्टिट्यूशन वाले मेथड से करेंगे। आई होप पढ़ने में आ रहा है, है ना, आ रहा है, राइट, ओके। तो आओ पहले सोचते हैं। सबसे पहला सब्स्टिट्यूशन ये समझ में आता है कि मैं एक्स को क्या ले लूं, टैन थीटा। क्या समझ में आता है कि मैं एक्स को ले लूं टैन थीटा। अगर मैं टैन थीटा सोचता हूं तो मैं क्या बोलता हूं, हमेशा एक स्टेप आगे सोचा करो, करने से पहले थोड़ा सोचो, पहले दिमाग में करो फिर कॉपी में करो, एक स्टेप तो कम से कम दिमाग में करना सीखो। तो one plus tan square theta is sec theta, sec square theta under root के बाहर निकालो तो सेक थीटा, फिर sec theta minus one upon tan theta. तो हाँ, कोई अच्छा सा लग रहा है, कुछ ना कुछ तो बनने वाला है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर रहा हूँ, we are going to differentiate this with respect to this. मैंने तुमसे कहा था कि differentiation of a function with respect to another function is nothing but parametric form का एक्सटेंशन, ठीक है। तो यहाँ पे जब मेरे से बोला गया कि भैया du by dv बताओ, तो मैं क्या करने वाला हूं, du by dx या du by d theta, जिसमें भी कन्वर्ट कर लो, upon dv by d theta. Generally हम लोग सब्स्टिट्यूट करके ही ऐसे सवाल को करते हैं। तो बड़े आराम से मैं x को tan थीटा लेके स्टार्ट करना चाहूंगा। अगर मैंने x को tan थीटा लिया, जरा देख लो u की शक्ल कैसी हो जाएगी, u की शक्ल बदल जाएगी। Tan इनवर्स ब्रैकेट के अंदर one plus tan square theta is sec square theta, इसको मैं लिखूंगा sec थीटा माइनस वन, और नीचे कितना बच्चों, tan थीटा, नीचे कितना tan थीटा। क्या ये सिंप्लीफाई होगा? डेफिनेटली हाँ। One by cos theta minus one, ये बनेगा one minus cos theta upon cos theta, और ये तुम्हारा कैंसिल हो जाएगा, upon cos theta upon cos theta दोनों कैंसिल हो जाएगा। इस एक्सप्रेशन की वैल्यू बड़े आसानी से ट्रिगोनोमेट्री यूज करके फर्दर सिंप्लीफाई होगी। वन माइनस कॉस थीटा क्या होता है, two sine square theta by two, और साइन थीटा को क्या लिखोगे, two sine theta by two cos theta by 2. 2 और 2 sin theta cancel. Sin theta by 2 upon cos theta by 2 is tan theta by 2, and that is why u is coming out to be tan inverse tan theta by 2, which is only theta by 2. ठीक है, अब कुछ नहीं करना भाई, du by d theta तुम्हें कितना दिखता है, हाफ दिखता है, और dv by d theta तो वैसे ही दिख रहा है 1. The answer is what? So a very very easy question asked in NDA twenty, 2015 question paper. तो बड़ा आसान पेपर है, कितने आसानी से होता है देखो। हाँ, लेकिन कुछ इनोवेटिव चीजें भी आगे मिलेंगी जैसा मैं तुमसे कह रहा हूँ। ठीक है, आओ देखते हैं, बढ़ाएँ आगे। Okay, what is the derivative of this at pi by 4? Derivative बताना है, राइट? यानी x के रिस्पेक्ट में तुम्हें इसको डिफरेंशिएट करना है। कैसे करोगे? डेफिनेटली लॉग की प्रॉपर्टी यूज करोगे। मैंने तुम्हें कई बार बताया है कि लॉग में अगर लॉग की प्रॉपर्टी यूज होती है, लॉग की प्रॉपर्टी क्या थी कि अगर तुम्हारे पास लॉग ए बेस बी है तो तुम इसको लिख सकते हो लॉग ए बेस सी, कोई भी बेस ले सकते हो, एनी बेस, बस ध्यान रखना the base should always be greater than 0 and it cannot be equal to 1। बस ये दो बातें ध्यान रखनी होती हैं। बेस तुम कुछ भी ले सकते हो as per your convenience. Definitely calculus में बेस ई लेना सबसे अच्छा होता है, because base e which is natural log only can be differentiated, integrated and, and all that. तो बेस ई में हम लेंगे, सी की जगह पे क्या रखेंगे, ई, नेचुरल लॉग लेंगे। तो आओ जरा देखते हैं गिवन फंक्शन क्या है हमारे पास। Let's check this. ये आ रहा है, इसको मैं लिखने वाला हूं log of cot x base e है upon log of tan x, log of tan x multiplied to log of tan x and log of cot x, और पावर इसकी कितनी है, माइनस वन। अगर पावर माइनस वन है तो क्या हम ये समझते हैं कि डिनोमिनेटर बन जाएगा न्यूमरेटर, न्यूमरेटर बन जाएगा डिनोमिनेटर, राइट, इंटरचेंज हो जाएगा। तो अगर आप ऐसा इंटरचेंज करोगे तो एग्जैक्टली सेम एक्सप्रेशन आ जाएगा तुम्हारे पास, और वैल्यू आएगी लॉग ऑफ कॉट एक्स का whole square upon log of tan x का होल स्क्वायर, बल्कि होल में स्क्वायर है, पूरे लॉग का ही स्क्वायर है। बोलो बच्चों, अगर कोई समस्या है तो बोलो, और अगर चीजें ठीक हैं तो भी अच्छी बात है। ठीक, अब क्या करें इसके आगे, क्या अभी भी इसको डिफरेंशिएट करना सही रहेगा? चाहो तो कर सकते हो, चाहो तो थोड़ा और सिंप्लीफाई कर सकते हो। जैसे कि लॉग कॉट एक्स को मैं लिख सकता हूं log one by tan x, क्या लिख सकता हूं? बड़ा आसान हो रहा है यार ये तो, मजा ही आ गया। देखो इसका तो आंसर ही दिख गया मुझे, कितना आ रहा है आंसर?
आंसर कितना आ रहा है? दिखने लग गया यार, ट्रिकी क्वेश्चन है, दिखने में ऐसा है बट है एक्चुअली बिल्कुल ट्रिकी, एकदम धांसू ट्रिकी। देखो मैं तुम्हें जूम करके दिखाता हूँ, क्योंकि फिर तुम यहाँ बैठे नहीं हो, बाद में तुम्हें तकलीफ होगी, इसलिए जूम कर देता हूँ। ये वाला स्टेप तुम्हें जूम करके दिखा रहा हूँ। लॉग ऑफ कॉट एक्स को मैं लिख रहा हूँ log of one by tan x, इतना तो तुम सब लोग समझते हो, ठीक। Log a by b is log a minus log b, log a यानी कि log one minus log of tan x, यानी log ऑफ कॉट एक्स को हम क्या लिख सकते हैं? Minus log of tan x. और यहीं पे कहानी खत्म हो जाती है भाई। Minus log of tan x का होल स्क्वायर, और नीचे भी सेम लॉग tan x का होल स्क्वायर, माइनस माइनस क्या बन जाएगा? प्लस। ये तो एक कांस्टेंट फंक्शन है भैया, ये फंक्शन क्या है? एक कांस्टेंट फंक्शन है। कांस्टेंट फंक्शन कहीं पे भी डिफरेंशिएट कर लो, क्या होती है उसकी वैल्यू? जीरो। ट्रिकी क्वेश्चन दे दिया इन्होंने, दिमाग लगा दिया, फंक्शन में खेल गए तुम्हारे साथ, ठीक है। अगर तुम यहाँ चेन रूल वेन रूल लगा के डिफरेंशिएट करने पे आ गए फिर तो लगे रहो, जरूरत ही नहीं है उसकी। बातें समझ में आती हैं, ठीक है, ओके। आगे बढ़ते हैं, कुछ और देखते हैं। ये आ गया तुम्हारे पास इनवर्स वाला। इनवर्स भी हमने आपको काफी बढ़िया से सिखाया। चलो एक मिनट का समय देता हूं, जो लोग बाद में YouTube पे इसके रिकॉर्डिंग देख रहे हैं, मैं चाहूंगा वो वीडियो को पॉज करें और इस क्वेश्चन को करें और फिर देखना सोल्यूशन। देखो भाई, मैं कर रहा हूं, मैं कर रहा हूं, तुम ऐसे सवाल को सिर्फ और सिर्फ तभी कर पाओगे अगर तुमने ट्रिग्नोमेट्री और इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री को ठीक से पढ़ा है। अदरवाइज ये सब क्वेश्चन तुमसे नहीं हिलने वाले। सीधी सीधी बात इतनी है। तुम्हें इसको डिफरेंशिएट करना है, यानी विद रिस्पेक्ट टू एक्स इसको डिफरेंशिएट करना है, ठीक है। डेरिवेटिव का मतलब होता है with respect to the variable, और यहाँ वेरिएबल क्या है? एक्स। अगर तुम इसको डिफरेंशिएट करने पे आ गए चेन रूल लगा के, मेरी बात ध्यान रखना, तुम्हारा दिमाग उड़ जाएगा। आंसर तो आ जाएगा अगर तुमने differentiation के बेसिक्स को बढ़िया से पढ़ रखा है, लेकिन समय बहुत किल करोगे। और ऐसे सवालों में आपको समय नहीं किल करना, अपने कॉन्सेप्ट के दम पे चीजों को जल्दी निकालने का प्रयास करना है। तो देख लो, मैं तुम्हें बता रहा हूँ कैसे करोगे। मैं इस पे ध्यान दूंगा। बाहर कॉस इनवर्स है, Two by root thirteen into cos x plus three by root thirteen into sine x. ये जो ब्रैकेट के अंदर है ना, इसको मैंने ऐसे लिखा, उम्मीद है तुम्हें कोई तकलीफ नहीं है। बाहर कॉस इनवर्स है, मैं सोचता हूं अगर cos A cos B plus sine A sine B होता तो ये exactly cos A minus B बन जाता। Cos A cos B plus sine A sine B is cos A minus B या cos B minus A is equally correct. ठीक है, तो अब ऐसा कैसे कर लें सर, क्या कुछ भी कर सकते हैं? अरे नहीं, कुछ भी नहीं कर सकते, वो कर सकते हैं जो कंसेप्चुअली सही है। मुझे अगर कॉस थीटा बनाना है, ले मैंने एक एंगल बना दिया अल्फा, इसको मैं बनाना चाहता हूं कॉस, तो इसको बनाया बेस और इसको बनाया हाइपोटेनस। और जब ये रूट थर्टीन है और ये टू है तो यहां पे क्या बन रहा है, थर्टीन में से चार गया तो नाइन, नाइन का स्क्वायर रूट तीन है, परफेक्ट है, यानी साइन थीटा कितना बनेगा, थ्री बाई रूट थर्टीन। तो तुम्हें ये बात दिखनी चाहिए, अगर ये दिखती है तो तुम्हारी आंखें ठीक हैं, और नहीं तो तुम्हें पता ही है मैं अपना चश्मा देने को तैयार रहता हूं। तो देखो भैया, ये फंक्शन तुम्हें कैसा दिखना चाहिए था, cos inverse of this is nothing but cos alpha cos x plus sin alpha sin x। ठीक है, अगर आप इसको देखें तो ये आपका cos inverse और सारी चीजें कैंसिल आउट हो जा रही हैं। ये आपके पास आ रहा है cos inverse of alpha क्या है तुम्हें पता है, राइट, अल्फा साफ साफ दिखना चाहिए एकदम। ठीक है, तो ये आ जाएगा cos a minus b, इसको तुम लिख सकते हो cos x minus alpha या अल्फा माइनस x। हालांकि तुम्हारा यहाँ पे एक कंफ्यूजन भी क्रिएट हो रहा है, क्या कि सर इसको हम x माइनस अल्फा भी लिख सकते हैं और अल्फा माइनस x भी लिख सकते हैं। हाँ बिल्कुल लिख सकते हो, क्योंकि इन्होंने x को अभी डिफाइन नहीं किया है। अगर इन्होंने क्वाड्रेंट वगैरह दे दिया होता तो स्पेसिफिकली हम बात कर सकते हैं कि क्या होता, लेकिन फिलहाल यहाँ पे इन्होंने डिफाइन नहीं किया है। तो अब मैं अगर इसको डिफरेंशिएट करूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, वन, इसको करूंगा तो क्या मिलेगा, माइनस वन। ऑप्शन में एक ही चीज है, go for it, go for it. In any MCQ question, you have to go for the most appropriate option, and you are not, you must not be looking for the correct option. Look for the most appropriate option. It can be plus one, it can be minus one, depending upon the value of x. In this case, कितना हम मार्क करेंगे? Definitely D option. So very good question of ITF in derivatives. Clear है?
ठीक, तैयार हो अगले सवाल के लिए। हर सवाल अपने आप में तुम्हें कुछ ना कुछ सिखाएगा। हर कॉन्सेप्ट को हम सवालों के फॉर्म में रिवाइज कर रहे हैं। 1 shot, इस बार 1 shot अलग तरीके का 1 shot मैंने बनाया। चलो भाई, कुछ जो बच्चे छुट्टी पे नहीं जा रहे हैं और फिर भी पढ़ रहे हैं उनको कुछ अलग मिलना चाहिए, कुछ एक्स्ट्रा मिलना चाहिए। हाँ, तुम्हारा भी नुकसान नहीं होगा, इसका भी ध्यान दे रहा हूँ, वीडियो बना रहा हूँ तुम्हारे लिए, ठीक है ना। ओके, अब ये क्या चीज़ है सर, डेरिवेटिव? ये तो बड़ा ही साधारण है, लेकिन ऑप्शंस तो बड़े अलग हैं। क्लास ट्वेल्थ के इंटीग्रेशन में एक टॉपिक पढ़ोगे पार्शियल फ्रैक्शन, याद रखना इस नाम को। क्या बोला? पार्शियल फ्रैक्शन। इसको डिफरेंशिएट करना कोई बड़ी बात नहीं है, तुम सबको आता है। क्वोशेंट रूल लगाओगे और डिफरेंशिएट हो जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। बट ऑप्शंस क्या वैसे दिख रहे हैं जैसे तुम्हें चाहिए? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। अगर तुम इसको एक लेवल ऊपर जाके सोच पाओगे तो ये क्वेश्चन ओरल है, और अगर एक लेवल ऊपर अपने आप को नहीं ले जा पाओगे तो जैसे सब करते हैं वैसे करते रहो। एमसीक्यू में अप्रोच अलग होती है, कॉम्पिटिशन्स में अप्रोच अलग होती है। ये बात हमें बार-बार सीखने की जरूरत पड़ेगी। क्या ऐसा क्वेश्चन हमारे बोर्ड में नहीं आ सकता? डेफिनेटली आ सकता है, बहुत आसान क्वेश्चन है, कोई भी कर सकता है, जिसको क्वोशेंट रूल आता है वो कर सकता है, इलेवेंथ क्लास का बच्चा कर सकता है भाई, कौन सी बड़ी बात है इसमें। बट इसमें तो सही ऑप्शन पहचानना है, सॉल्व नहीं करना है। और सॉल्व कर भी लिए तो ऑप्शन पहचानो, वीडियो पॉज करो और पहचान के देख लो। मैं फिलहाल सॉल्व कर रहा हूँ क्योंकि मेरी अगली क्लास फिर से है, इसके बाद तुरंत बाद है। तो देखो भाई, सॉल्व करने का तरीका मैं सिखाता हूँ। मुझे क्या लगता है, फंक्शन पे जरा ध्यान दूंगा। कितना है? Seven x upon two x minus one and x plus three, ये अपने को गिवन है। सजेशन कहां से मिलता है? ऑप्शन से। हमेशा क्वेश्चन तुम्हें हिंट देता है, तुम्हें बस उस हिंट को पहचानना पड़ेगा। अब ये सोचना है कि इसको हम कैसे लिख सकते हैं, how can we write this, ताकि ये हमारे पास सेम एक्सप्रेशन आ जाए। इसी बात को पार्शियल फ्रैक्शन बोलते हैं, इसी बात को। तो मुझे सेवन एक्स चाहिए, अच्छा जी सेवन एक्स चाहिए, एक जगह थ्री, एक जगह टू, थ्री टू, थ्री टू, सब जगह दिख रहा है, एक जगह वन भी दिख रहा है। कोई बात नहीं, जरा देखते हैं कैसे क्या होगा। तो टू से इसको मल्टीप्लाई कर दो टू से, तो बात नहीं बनती। थ्री वन से बात बनती है, थ्री वन से बात बनती है, थ्री वन से बात बनती है। अगर मैं हालांकि मैं तुम्हें इसका एक बेसिक स्टैंडर्ड अप्रोच बताऊंगा जो तुम्हारे बोर्ड्स में यूज होता है, बट अभी फिलहाल के लिए मैं इसको एमसीक्यू अप्रोच से ही करना पसंद करूंगा। One upon two x minus three, जरा चेक करके देखता हूं क्या सेम वैल्यू जनरेट हो पा रही है कि नहीं। एलसीएम लूंगा, कितना आएगा, सिक्स एक्स माइनस नाइन, इधर कितना आएगा, एक्स प्लस थ्री, तो गड़बड़ हो रहा है, है ना। सिक्स एक्स प्लस एक्स बन जा तो रहा है सेवन एक्स, लेकिन कांस्टेंट वाला टर्म नहीं आना चाहिए, वो कांस्टेंट वाला टर्म आ रहा है, यानी कि कुछ गड़बड़ है, हमें इससे काम नहीं चलेगा। ओके, कोई बात नहीं, रिलैक्स है। माइनस वन है तो अच्छी बात है भैया, फिर तो काम चल जाना चाहिए। फिर तो अगर ये माइनस वन है फिर तो काम हो गया ना, plus three minus three done हो गया, फिर तो फिर तो मजा ही आ गया। और जैसे ही तुमने इसको ऐसा देख लिया तो इसको डिफरेंशिएट करना इज लाइक बच्चों का खेल, हाँ या ना। डायरेक्ट इसकी differentiation कितनी हो जाएगी, अगर ये तुम्हारा एफ एक्स है तो एफ डैश एक्स लिखने में अब तुम्हें ना कोई तकलीफ होगी और ना आंसर पहचानने में तकलीफ होगी। इसकी differentiation minus three upon x plus three का होल स्क्वायर, इसकी differentiation माइनस टू, ये टू क्यों रख रहा हूं, समझ में आ रहा है क्या, समझ में आ रहा है कि नहीं भैया? क्या ऐसा कोई ऑप्शन हमारे पास है? हाँ, मुझे दिखता है ऑप्शन नंबर ए, और यही तुम्हारा आंसर होगा। तुम अपने तरीके से करके देख लेना, समझ में आ गया तो बताओ। तो इंपॉर्टेंट differentiation नहीं है ऐसे सवालों में, इंपॉर्टेंट है सिंप्लीफिकेशन, कि तुम चीजों को सिंप्लीफाई करके देख सको, दैट इज इंपॉर्टेंट। Differentiation तो कोई भी कर लेगा ना, जो थोड़ी बहुत पढ़ाई, पढ़ाई वढ़ाई कर चुकी है जो। अब तुम्हें उससे एक स्टेप ऊपर उठ के देखना है कि कैसे चीजों को देखना है। ओके, अगला सवाल आपके सामने आ रहा है। मैं हर बार कोशिश कर रहा हूं कोई नया टाइप तुम्हें देता जाऊं, ठीक है। तो कुछ एक्स्ट्रा क्लास है तो एक्स्ट्रा होनी चाहिए। बहुत ही प्यारा सवाल है ये, बहुत प्यारा सवाल है। मैं चाहता हूं तुम एक मिनट के लिए ट्राई कर लो इसको। वंडरफुल क्वेश्चन, आप भी वीडियो पॉज करके एक बार इसको ट्राई कर लें तो मैं सॉल्यूशन बताता हूँ। सॉल्व करूं? हैं अच्छे सवाल, सोचने का तरीका बढ़िया करना पड़ेगा, सवाल तो अच्छे ही आएंगे। हिंट देता हूं, चेन रूल लगेगा। कंपोजिट फंक्शन है, एफ एक्स नहीं है, एफ एक्स स्क्वायर है, चेन रूल लगेगा और चेन रूल लगते ही क्वेश्चन खत्म हो जाएगा।
एक मिनट का टाइम दिया था, उससे कम में हो जाना चाहिए। देखो कैसे, अगर नहीं हुआ इसका मतलब तरीका सही नहीं है, तरीके को सही करने की जरूरत है। देखो if it is differentiable, differentiable दे रखा है, x ग्रेटर देन जीरो दे रखा है और ये रिलेशन है, तो बताना है एफ डैश फोर कितना है। मैं सबसे पहले तो इसको डिफरेंशिएट कर दूंगा। जब मैं एल एच एस डिफरेंशिएट करूंगा तो मेरे पास आएगा two x f dash x square. जवाब दो, चेन रूल लगेगा, ठीक है, और आर एच एस भी करना पड़ेगा भाई, डिफरेंशिएट करेंगे दोनों तरफ करेंगे, तो ये हो जाएगा मेरे पास थ्री एक्स स्क्वायर। यहां से एक बात बहुत सॉलिड तरीके से समझ में आती है कि एफ डैश एक्स स्क्वायर जो है ये आ जाएगा मेरे पास थ्री एक्स बाई टू। अब एकदम क्लियर है, मुझे एफ डैश फोर चाहिए तो एक्स को मुझे क्या रखना पड़ेगा, टू रखना पड़ेगा ना, तभी तो स्क्वायर बन के फोर आएगा। जैसे ही मैंने एक्स को टू रखा, कहानी खत्म होगी भाई, कहानी क्या हो गई, खत्म हो गई, खत्म हो गई। क्या है आंसर? दो स्टेप का सोल्यूशन, घबराना नहीं है, आराम से रिलैक्स होकर समझना है, करना है। समझ रहे हो कि नहीं? नहीं कर पाओगे? हो जाएगा सर, हो जाएगा सर। चलो लो बताओ, होगा तो क्या होगा। वीडियो पॉज करो और करो, pause and solve, don't just look at the solution. देखो भैया, क्या कुछ सिंप्लीफाई होने की स्थिति है? हाँ है। E की पावर tan x को तो मैं बिल्कुल भी सिंप्लीफाई नहीं कर पाऊंगा, बट इतना कॉम्प्लिकेटेड भी नहीं है कि हमें लॉग लेने की जरूरत पड़ जाए। दूसरा, लॉग ऑफ सेक एक्स भी अच्छा ही लग रहा है और कुछ सिंप्लीफाई होने की हालत तो नहीं है, लेकिन e की पावर लॉग एक्स तो मुझे साफ साफ x दिखता है। अगर तुम्हें दिखता है तो अच्छी बात है, और नहीं दिखता है तो तुम ये बात भूल रहे हो कि a की power log of x base a हमेशा x होता है। कई बार बताया है, calculus के लिए एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है लॉग की, ध्यान रखो। बताना मेरी जिम्मेदारी है, ध्यान रखना तुम्हारी जिम्मेदारी है, ध्यान रखो। Okay, once you are able to understand this, the question is very easy. F dash x चाहिए तुम्हें, बल्कि f dash pi by four चाहिए, तो पहले f डैश एक्स निकाल लेते हैं। E की पावर tan x तो भैया tan x, और tan x का क्या हो जाता है differentiation, sec square x। Log of sec x का क्या हो जाएगा, नीचे आ जाएगा वन बाई सेक एक्स, और sec x का sec x tan x।
उड़ाओ और ये आ गया वन। अब तुम्हें पूछा गया f dash pi by four, बड़ा ही आसान है, ई की पावर वन रह गया ई, और सेक पाई बाई फोर होता है रूट टू, रूट टू का स्क्वायर करोगे तो क्या आएगा टू। यहाँ पे टेन, ये क्या बनेगा वन, ये क्या बनेगा one, answer twice of e. मुश्किल है, Practice की कमी है। ये जो छुट्टी मिली है ना तुम लोगों को, अगर तुम वाकई में सीरियस हो अपने करियर अपनी पढ़ाई को लेके, तो इस छुट्टी में भी थोड़ा काम कर लो, अपने आप को अपग्रेड कर लो, ठीक है। जितनी चीजें पीछे की हैं इन सबको प्रॉपरली रिवाइज करो, अपडेट होके आना, ठीक है। सिलेबस को अगर सही तरीके से करना है तो थोड़ा सा मेहनत तुम्हें भी करनी पड़ेगी भैया, वन साइड मेहनत से काम नहीं चलने वाला। Make sure you are updating yourself. Okay, अगला सवाल फिर से आ गया, बड़ा ही धांसू है, 2016 NDA 2, क्या बात है, ये तो फोड़ू होगा, ट्राई कर लो भाई, दे देते हैं आपको। कई बार आईआईटी वाले बच्चे सोचते हैं कि NDA तो ऐसी हलवा है, भैया NDA का लेवल कभी भी कुछ भी चला जाता है। जब पेपर इजी होता है ना तो सबके लिए इजी होता है, और जब डिफिकल्ट होता है तो बढ़िया डिफिकल्ट होता है, वो भी सबके लिए डिफिकल्ट होता है। वेरी करती है डिफिकल्टी यूपीएससी के एग्जाम्स में, ध्यान रखना, दिमाग लगा लो जरा इससे पहले कि हम आपको सोल्यूशन दें। और कर लो, तीन है मेरे ख्याल से। F dash x equal to when x is greater than 1, f dash x between 0 to 1। अगर आप इस बात को समझ रहे हैं तो ये क्वेश्चन कुछ नहीं है, मॉडुलस के सिंप्लीफिकेशन का है। डिफरेंशिएट तो कोई भी कर लेगा जिसने सिंप्लीफाई कर लिया, मेन है सिंप्लीफाई करना। मॉडुलस को जिसने ओपन कर लिया उसके लिए सवाल बहुत आसान है। स्क्वायर ब्रैकेट को बच्चे अपने मन से ग्रेटेस्ट इंटीजर मान लेते हैं, ऐसा नहीं है भैया। जब दे रखा होगा कि दिस इज डॉट करके लिखा होगा जीआईएफ, तभी जीआईएफ लेना, अपने मन से इसको जीआईएफ मत मान लेना। कई बार बच्चे इसको अपने आप जीआईएफ मान लेते हैं, ऐसा नहीं है। It is only square bracket, okay. Till the time they have not specified it that it is a greatest integer function, you are not supposed to consider it as greatest integer function. आओ चलो देखते हैं, वैसे भी ऑप्शन से भी हिंट मिल रहा है कि ये जीआईएफ नहीं है। मैं सबसे पहले इस फंक्शन को सिंप्लीफाई करके लिखूंगा।
ये फंक्शन है mod of x mod of x minus one का होल स्क्वायर। क्या ये बोर्ड लेवल क्वेश्चन नहीं हो सकता? हंड्रेड परसेंट हो सकता है, मेरी बात ध्यान रखना। अभी इंटीग्रेशन में आगे पहुंचेंगे, हाँ इस तरीके का नहीं आएगा, लेकिन हाँ ये जो कॉन्सेप्ट तुम यहाँ पे सीखने जा रहे हो ऐसा तुम्हें इंटीग्रेशन में मिलेगा, राइट। तो ध्यान से मॉड पे ध्यान देना, differentiation तो कोई भी कर लेगा, मेरी बात ध्यान रखना। तो देखो मॉड पे ध्यान, अब यहाँ पे लिमिट्स क्या है, एक जीरो और एक वन। मैंने हमेशा तुम्हें ये सिखाया नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट कर लो जीरो और वन। जब जीरो से छोटा है तीन डेफिनेशन आएगी। मैं इस क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन तुम्हें इस क्वेश्चन के हिसाब से नहीं दे रहा हूं, कॉन्सेप्ट सिखाने के हिसाब से दे रहा हूं, ठीक है। तो जब तुम्हारे पास x जीरो से छोटा होगा तो ये भी नेगेटिव, और अगर जीरो छोटा है तो वन से भी छोटा है तो वो भी नेगेटिव। ये क्या बनेगा तुम्हारे पास, माइनस एक्स, और यहां माइनस का माइनस क्या बन जाएगा, प्लस। ध्यान से देखो तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस वन। यानी whenever x is less than zero it is a constant value and it is, और एक और बात, इसका होल स्क्वायर है तो खैर कोई फर्क नहीं पड़ रहा, हालांकि माइनस वन का स्क्वायर करोगे प्लस वन होल स्क्वायर हो जाएगा, वो भी कांस्टेंट ही है, है ना। फंक्शन की वैल्यू पे फर्क जरूर पड़ रहा है, बट फंक्शन के डेरिवेटिव पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, बिकॉज चाहे माइनस वन का डेरिवेटिव करो या प्लस वन का डेरिवेटिव करो, कितना आएगा, जीरो ही आएगा, ठीक है। तो ये वैल्यू कितनी हो रही है तुम्हारे पास, प्लस वन हो रही है, माइनस वन का स्क्वायर। दूसरा रिजल्ट तुम्हारे पास आएगा जीरो से वन के बीच में, when x is greater than zero and it is less than one. I hope you remember कि मॉडुलस में जब ग्रेटर देन होता है तब इक्वल टू लगाते हैं, लेस देन में हमेशा लेस देन लगाते हैं। आई होप ये छोटी छोटी बातें आपको ध्यान है। तो जब ये ग्रेटर देन जीरो है तब तो ये पॉजिटिव है, ये बन गया x, और जब ये वन से छोटा है तो अभी भी ये क्या है, नेगेटिव है। तो नेगेटिव का नेगेटिव कितना बना, और इसका तुम्हें होल स्क्वायर करना है, भूलना मत। यानी ये वैल्यू कितनी है तुम्हारे पास, टू एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर, ठीक। तीसरी बात आती है तुम्हारे पास when x is greater than equal to one, जब वन से बड़ा है तो जीरो से ही बड़ा है, ये भी पॉजिटिव ये भी पॉजिटिव, ये बना तुम्हारे पास x, ये बना x माइनस वन, दोनों पॉजिटिव। अगेन ये चला गया वन का स्क्वायर, ये भी रहा वन, ठीक है। इस तरीके से हमने फंक्शन को रिडिफाइन कर लिया। अब तो जो मर्जी पूछ लो। पहले क्वेश्चन में इन्होंने कहा f dash x when x is greater than one, जब x तुम्हारा वन से बड़ा है तो ये एक कांस्टेंट फंक्शन है, इसका डेरिवेटिव क्या होगा, जीरो।
ठीक, f dash x when it is lying between 0 to 1, 0 to 1 में ये वैल्यू आती है टू एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर। यहां जो तुम्हारे पास फंक्शन है ये है टू एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर। समझ पा रहे हो या नहीं? ठीक है, इसका डेरिवेटिव क्या होगा मेरे भाई? चेन रूल लगाओ, ये आ गया two, two x minus one into two, यानी four times of, four times of two x minus one, four times of two x minus one. ध्यान से देखो, डी ऑप्शन दिखता है, दिखता है। 83, which one of the following is correct? F of minus two is equal to f of five. कोई दिक्कत नहीं है, वैल्यू रख के देख लेते हैं। माइनस टू पे ये वैल्यू कितनी देगी? माइनस टू पे ये आएगा प्लस टू। यहां माइनस टू रखेंगे, माइनस टू माइनस थ्री हो गया, माइनस थ्री हो गया, ये आ गया कितना? माइनस वन, माइनस वन का स्क्वायर, ये आ गया हमारे पास एफ ऑफ माइनस टू कितना आ गया? प्लस वन, क्योंकि इसका स्क्वायर है। ठीक है, एफ ऑफ फाइव देखा मैंने, फाइव पे कितना आ गया भैया? ये आ गया फाइव, ये आ गया फोर, ये भी कितना आ गया? प्लस वन का स्क्वायर। तो क्या पहली बात सही है? हाँ जी बिल्कुल सही है, परफेक्ट है पहली बात। तो। दूसरी बात पे आ गए, f dash of minus two, minus two कब आएगा? लेस देन जीरो पे आएगा, कितना होगा? जीरो। हालांकि ये सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव है, बट ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है। जब फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव ही जीरो है तो सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव भी कितना होगा? जीरो होगा। F double dash of point five, अच्छा पॉइंट फाइव इसके बीच में है, तो सबसे पहले तुम्हारा फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव कितना है इसका, इसको डिफरेंशिएट करोगे कितना आएगा? एट। तो ये वैल्यू कितनी है? ये एट है। आना में जवाब दो, ठीक है। F double dash of three, ये कितना है? ये भी एट है, तो zero plus eight is it equal to four? No, it is not equal. बोला गया which of the following is correct, only one, A option. अच्छा सवाल है, बेहतरीन सवाल है। हाँ बोलो भाई, सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव में तो कोई एक्स है ही नहीं, it is a constant term. ठीक है, आई होप आंसर भी होगा, चेक कर लो अगर थोड़ा भी कंफ्यूजन है तो। 81 ए ए डी ए, 81 का ए डी ए, आओ चेक करते हैं। 81 ए डी ए, ठीक है भैया, मैंने ये सारे क्वेश्चन यहाँ पे देखो यहाँ लास्ट में रख भी दिए हैं तुम्हारे लिए, और जो क्वेश्चन नहीं करा पा रहा हूँ ये भी तुम्हें समर हॉलीडे ले लो और करके आना सब, जहाँ डाउट आएंगे पूछना। एक और बेहतरीन सवाल आज का लास्ट, मेरी प्लानिंग के हिसाब से बिल्कुल सही चल रहे हैं एकदम क्लास, बिकॉज ठीक अगली क्लास मेरी Youtube वाली स्टार्ट होने वाली है, उसके पहले एक ये आखिरी सवाल है, फिर से एक मिनट का समय देता हूं, सोचो, बोलो भैया।
वाला पोर्शन मॉडुलस का जीरो से वन वाला आपकी तो पकड़ में आ गया।
क्यों नहीं आएगा? जब जीरो से वन है तो जीरो से बड़ा है तो ये तो पॉजिटिव ही रहेगा, लेकिन ये नेगेटिव हो जाएगा। माइनस का माइनस करोगे तो क्या ये पॉजिटिव नहीं हो गया? क्यों नहीं आएगा भाई? ओके, इस क्वेश्चन के लिए तुम्हें चलो एक ही मिनट देता हूं, ट्राई कर लो। दिखने में पैरामीट्रिक फॉर्म है लेकिन दिमाग उड़ जाएगा। बेहतरीन सवाल है ये भी, 2006 NDA 1 में पूछा गया। दिखने में बच्चों को क्या लगता है पैरामीट्रिक फॉर्म, कि sir dx by dt निकाल लेते हैं, dy by dt निकाल लेते हैं और dy by dx करते हैं। करके देख लो, करके देख लो। डिट्टो सेम कॉन्सेप्ट मैं आपको आईआईटी जेईई के पेपर में दिखाऊंगा जो पूछा गया है, बिल्कुल सेम ऐसा ही। तभी कहते हैं आईआईटी जेईई का बढ़िया लेवल पे प्रिपेयर कर लो तो NDA की मैथ अच्छी हो ही जाती है। लेकिन हाँ, थोड़ा अप्रोच डिफरेंट है, यहाँ स्पीड का भी बहुत इंपॉर्टेंट खेल है। मैं तो ये कहता हूँ जिस एग्जाम को दो उसके पीवाईक्यूज करते रहो, जो भी एग्जाम तुम दे रहे हो, और दोनों कर लो तो और भी अच्छी बात है, सोने पे सुहागा। फिर तुम्हारी अप्रोच बहुत अच्छी हो जाएगी मैथ्स में। अगर तुम जेईई और NDA दोनों के पीवाईक्यूज लगा लो तो तुम्हें कोई हिला नहीं सकता, फिर तुम बढ़िया हो जाओगे। आओ चलो जरा इसको भी देखते हैं क्या कर सकते हैं भाई। एक बात तो पक्की है कि इसको हम सिंपल तरीके से डिफरेंशिएट करके बात नहीं बना सकते, ये बात तो पक्की है एकदम, कुछ ना कुछ तो दिमाग लगाना पड़ेगा। और NDA के पेपर में ना टाइम बड़ा कम होता है, आईआईटी जेईई में फिर भी टाइम होता है, बट यहाँ पे बहुत कम टाइम होता है। 150 मिनट में 120 क्वेश्चन करने होते हैं ढाई घंटे में। तो you have not more than 90 seconds to solve a question, चाहे वो कोई सा भी क्वेश्चन हो। तो डेफिनेटली अप्रोच अलग होनी चाहिए, लंबे मेथड से करके बात नहीं बन पाई थी। आओ जरा सोचते हैं, let's see. X plus y t minus one by t है और x square plus y square t square plus one by t square. अच्छा अच्छा ठीक है, थोड़ा तो अच्छा लग रहा है मुझे, देखो कैसे दिखाता हूं। हाँ, अगर पहले एक्सप्रेशन का होल स्क्वायर कर दें तो कुछ सिंप्लीफाई होने के चांसेस लगते हैं। T minus one by T का होल स्क्वायर, पहले एक्सप्रेशन का मैंने होल स्क्वायर किया। अच्छा जी, क्या बन गया ये? X square plus y square plus two x y. इधर क्या बन गया? A square plus b square minus two a b, two a b. अब जरा सोचो, x square plus y square exactly इसके बराबर है, तो काटो ना, क्यों रखोगे, उड़ा दो। यानी तुम्हें यह पता लगता है कि x इंटू वाई कितना है, माइनस वन। तुमसे क्या पूछा इन्होंने, dy by D x. अरे ये पूछ रहे हैं क्या, ओहो ये तो बड़ा आसान निकला, खोदा पहाड़ और क्या निकल गई, चुहिया निकल आई, चुहिया निकल आई, चुहिया निकल आई। बट यहां तक पहुंचने के लिए ये सोचना बड़ा जरूरी है, ठीक है। तो आज की क्लास मैं यहाँ पे रोक रहा हूं। मैं उम्मीद करता हूं इसमें भी तुम्हें कुछ अच्छी वैल्यू मिली होगी, कुछ अच्छे कॉन्सेप्ट डेवलप हुए होंगे और इन सबको तुम प्रॉपरली फॉलो करोगे। कुछ और एक्स्ट्रा क्वेश्चंस मैंने डाल दिए हैं और क्वेश्चंस के साथ साथ आंसर की भी डाल दी है ताकि आप आराम से इसको ट्राई करें और जहां भी परेशानी आएगी वो आप पूछेंगे, ठीक है। With that let's make sure that you are in touch with me. अपने, अ, व्हाट्सएप ग्रुप पे कोई भी बात हो तो कम्युनिकेट करते रहना। पर्सनल व्हाट्सएप पे करोगे तो मेरा रिस्पॉन्स की उम्मीद कम रखना, बिकॉज पर्सनल व्हाट्सएप पे मैं बहुत कम रिस्पॉन्स कर पाता हूँ। जो तुम्हारा ऑफिशियल ग्रुप है उस पर रिस्पॉन्स करोगे, कुछ पूछोगे तो डेफिनेटली वहाँ पे ज़्यादा चांसेस हैं कि मैं हंड्रेड परसेंट चांसेस है कि मैं वहाँ पे तुम्हें पॉजिटिव रिस्पॉन्स दूंगा। So we stop it here. Thank you and, uh, enjoy yourself and keep the momentum, maintain the momentum of your studies. God bless you all. Take care. Bye bye.